हमने 4 से 5 साल तक की बच्चे के लिए कॉलर वाली स्वेटर बनाई है आप लोग हमारे चैनल पर अलग-अलग प्रकार की स्वेटर देख सकते हैं गोल गले की, टोपी वाली, वी गले की, हाइनेक गले की हमने ये स्वेटर किस तरीके से बनाई है, इसकी वीडियो शुरू करेंगे अब दोनों साइट से हम उल्टा-उल्टा बिन लेंगे इधर से भी उल्टा और इधर से भी उल्टा 12 सिलाई हमने उल्टी-उल्टी बिन ली है छे रो एक दो तीन चार पांच छे अब यहाँ से एक साइट सीधा भी नंगे और एक साइट से उन्टा अभी तक यह साटी फंदे थे इसमें दस फंदे हम बढ़ा लेंगे एक फंदा यह बढ़ा दिया है एक फंदा फिर बढ़ा लेंगे नीची से ले रहें फिर इसी तरीके से चार पांच फंदे बिनके फिर बढ़ा लेंगे इसी तरीके से पूरी सिलाई बिन लेंगे पूरी सिलाई हमने बिन लेंगे और दस फंदे इसमें बढ़ा लेंगे अब यह सत्तर फंदे होगे अब यहां से उल्टा बिन लेंगे अब हमें कोई फंदे नहीं बढ़ाने है एक साइड से उल्टा बिन लेंगे एक साइड से सीधा इसी तरीके से उपर को बिन लेंगे छै इंच हमने यह बिन लिया है अब यहां से दूसरा उन भी लगाएंगे एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ साथ फंदे हमने यह बिन लिया है अब एक फंदा हम दूसरे कलार से भी नहीं लेंगे फिर दस फंदे फिर इसी कलार से एक, दो, तीन, चार, थागे को पीछे से इस तरीके से करेंगे पान, चे, साथ, आठ, नो, दस दस फंदे बिन लिये हैं, एक फंदा फिर दूसरे कलार से फिर दस फंदे फिर इसी कलार से इसी तरीके से पूरी सिलाई भी नहींगे अब लाश्ट में साथ फंदे बिन लिये हैं, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ सुरू में साथ फंदे भी नहीं थे और लाश्ट में साथ फंदे और बीज में दस दस फंदे पूरे हमारे सत्तर फंदे हो गए एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच बार हमने दस दस कहिए हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे बार एक, एक, और साथ फंदे इधर, साथ फंदे इधर पूरे सत्तर फंदे हो गए हैं डिजाइन दोनों साइड आएगा अभी हमने ये साथ फंदे भी ने दे, अब हम इनको छे फंदे भी ने दे क्योंकि एक फंदा इधर से और एक फंदा इधर से, दूसरे कलर से आए एक, दो, तीन पहले लाइन में ये एक भी न था, अब तीन भी न दे ये वाले फंदे घटते रहेंगे और ये फंदे बढ़ते रहेंगे फंदे उतने रहेंगे, सिर्फ color change जो हो बीच में हमने इस कलर से दस फंदे भी ने थे, अब आठ फंदे भी ने दे क्योंकि एक फंदा इधर से इस color से आ गया एक फंदा यहां से आ जाएगा एक फंदक इधर से आ जाएगा एक, दो, ती अब इस color से तीन आएंगे और इस color से आठ इसी तरीके से पूरी शिलाई भिलन देंगे लास्ट में 6 फंदे भी नेंगे शुरू और लास्ट में फिर सीधी सिलाई में उल्टी में 3 भी ने थे अब सीधी में 5 भी ने थे एक, दो, तीन, चार, पांस उल्टी में ये वाले फंदे हमने 6 भी ने थे अब 5 भी नेंगे क्योंकि एक फंदा इस कलर से आजाए और ये फंदे उल्टी सिलाई में हमने 3 भी ने थे अब 5 आजाएंगे एक फंदा इधर से और एक फंदा उधर से एक, दो, तीन, चार, और एक यहाँ से पांच पांच फंदे फिर जो ये फंदे हमने आठ भी ने थे अब 6 हो जाएंगे इधर पांच हो जाएंगे ये 6 हो जाएंगे इसी तरीके से उपर कोई से बिन लेंगे ये कलर बढ़ता रहेगा और ये कलर के फंदे इधर को कम होते रहेंगे इस तरीके का हमारा design बन रहा है, अब बीच में दो दो फंदें बज गये हैं दो फंदें यह हैं, दो फंदें ये, दो फंदें ये, तो फंदें ये, अब यह फंदों को हम पूरे इसी color से बिनागे क्योंकि एक फंदा इधर से आजाएगा और एक फंदा इधर से आजाएगा तो फूरे फंदे इस कलर से आजाएगे आप यहां से उपर को इसी कलर से भी नगी अब यह दूसरा कलर हमने कट कर लिया है कि दो फंदे हैं यहां से आजाएगा और इधर से तो यह पूरी सिलाई इसी कलर से भी नगी जिस तरीके से हमने नीचे से इस कलर से भी नगी अब उपर को दूसरे कलर से भी नगी 14 इंचे हमने इसकी लंबाई बना ली है अब यहां से हम छाट निकाल लेंगे एट दो दो फंदे हमने बिन लिये हैं पीछे अले फंदे को आगे वाले फंदे के उपर से ले लेए एक फंदा बंद हो गया दो तीन फंदे हमने यहां पर बंद कर लिये हैं अब यहां से हमने कलर को भी चेंज करना है यह पूरी लाइन बिननेंगे और कलर भी चेंज करनेंगे कलर को सेम उसी तरीके से बदलेंगे जिस तरीके से हमने नीचे से बदला था पूरी शिलाइब बिनने हैं अब सेम उसी तरीके से इधर से बिननेंगे करेंगे दो फंदे बिन लेंगे पीछे आले फंदे को आगे वाले फंदे के उपर से लेंगे एक दो तीन फंदे हमने बन कर लिए अब पूरी शिलाइब बिन लेंगे पूरी शिलाइब बिन लेंगे एक दो तो फंदे हमने बिन लेंगे पीछे आले फंदे को इस तरीके एक दो आगे बन कर लिए अब दो फंदे बन कर लिए हैं पहले लाइन में तीन फिर दो बाकि पूरी शिलाई उल्टी उल्टी बिन लेंगे पूरी शिलाई बिन लेंगे अब सेम इसी तरीके से इधर से भी बन कर लेंगे एट दो वागे दूसरे कलर से बिनना है अब ये पूरी सीधी सिलाई बिन लेते हैं सीधी सिलाई बिन लेते हैं अब हम एक फंदा बंद करेंगें एक साइट से हमारी चांट निकल गई है तीन दो एक अभी पूरी सिलाई बिन लेंगे पूरी उटी सिलाई बिन लेंगे अब एक फंदा यहां से बिन करेंगे पूरी चांट निकल गए तीन दो एक मुढ़े की चांट निकालने की बार अब हम गले की चांट निकालेंगे 27 फंदे हम लेए बिन लें 26 फंद अब धागा आगे कर लेंगे 5 फंदे उटे बिन लेंगे 1, 2, 3, 4, 5 5 फंदे हमने यह उल्टे बिन लेंगे 26 फंदे यह थे 27, 28, 29, 30, 31 31 फंद हो गया 31 फंद अब 26 फंदे हमारे इस साइड बिन लेंगे क्यूंकि 5 फंदे हम पीछे से उठाएंगे यह फंद लेंगे अभी हमारी पास से पूरे पूरी सिलाई में 58 फंद हो 58 फंद लेंगे अब इस में से 31 फंदे हम लेंगे 26 सीधे बिने हैं पांच उल्टे बिने अब इस साइड हम छोड़े जो 26 फंदे हैं छोड़ दिये हैं विए 37 फंदे हैं ये बिन लेए पहला फंदर बिना बिने वे निकाल लेए बाकि पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बिन लेए पूरे फंदे बिन लेए हैं ये पांच फंदे हर सिलाई में उल्टा बिनाँगे लागा आगे कर लेंगे इस साइड को छोड़ देना है इसी साइड को उपर को बिनना है पूरे पूरी सिलाई उल्टी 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 बिनेंगे और यहां से सीगी सीगी पांच फंदे उल्टे इसी करिके से उपर को बिन लेए एक साइड हमने पांच इंचे बिन लिया है अब जो यह पांच फंदे हमने उल्टे उल्टे बिने थे यह फंदों को हम बंद कर देंगे पीछे आले फंदे को आगे वाले फंदे के उपर से लेंगे इस तरी के से दो फंदे बन कर लिये हैं तीन चार पांच अब यहां से हम यह जो फंदे बंद कर रहे हैं यह कॉलर के लिए छाट निकाल रहे हैं पांच फंदे बंद कर लिये हैं बाकि पूरी सिलाई बिन लेंगे उल्टी सिलाई बिन लेंगे अब यह सिधी सिलाई बिन लेंगे पहली सिलाई में हमने पांच फंदे बंद कर लिये हैं अब यहां से एक एक फंदा हर उल्टी सिलाई में बंद कर लिये जाएंगे सिधी सिलाई में हमने यहां पर कोई फंदा नहीं गटाया उल्टी सिलाई में यहां पर एक फंदा गटा लेंगे एक फंदा हमने घटा लिया है बाकि पूरी सिलाई बीन लेंगे फिर सीधी सिलाई बीन लेंगे फिर उल्टी में फिर यहाँ पर एक फंदा फिर घटा लेंगे फिर इसी तरीके से एक एक फंदा घटाते हुए उपर को बीन लेंगे फंदे घटाते हुए अब हमने हमारे पास सिर्फ बीस फंदे हैं अच्छांट निकालने के बाद हमने छे इंचे बिन लिया है एक साइट का पूरा हो गया है अब हम दूसरी साइट का बिनेंगे जो ये पास फंदे हमने उल्टे उल्टे भी ने थे ये फंदों को हम अंदर से उठाएंगे एक दो तीन चर पास पास फंदे ये हमने पीछे से उठा लिये हैं अब हम यहां से ओन लगा लेंगे ये पास फंदे उल्टे उल्टे भी नेंगे जिस तरीके से इस साइट भी ने थे पहला फंदा बिना बिने हुए निकालेंगे पास फंदे हमने ये उल्टे उल्टे बिन लिये हैं अंदर से उठाए हैं अब बाकी फंदों को सीधे सीधी भी ने लिये हुए सीधी सिलाई सीधी भी नेंगे और उल्टी सिलाई उल्टी उल्टी बिनना सेम उसी तरीके से है जिस तरीके से हमने ये दूसरी साइड बिना है सिर्फ इस बात का ध्यान रखना है कि ये पास फंदे हमने उल्टे बिनने हैं सेम इस साइड भी इसी तरीके से करेंगे पूरे सीधे भी नेंगे ये पांच फंदे जो हैं इनको उल्टे भी नेंगे सेम इसी तरीके से बनाएगे जिस तरीके से हमने इधर बनाया था दोनों साइड बराबर हमने बना लिया है आगे का पार्ट पुरा हो गया, पीछे का पार्ट हमने छाट निकालने तर सेम आगे की पार्ट की तरह बना लिया है, छाट भी सेम उसी तरीके से निकाली है, 3, 2, 1, 3, 2, 1, कलर चेंज कर लिया है आगे के पार्ट में छाट निकालने के बाद यहां से हमने गले की छाट निकालने थी पीछे के पार्ट को सीधा सीधा बिन लेंगे इसमें कोई छाट गले की नहीं निकालनी है छाट निकालने के बाद हमने 6 इंचे बिन लिया है अब ये पीछे का पार्ट है और ये आगे का पार्ट अब बीस फंदे आगे के पार्ट में हैं 20 इस साइट 20 इस साइट अब 20 फंदे हम पीछे के लेके दोनों को साथ बन कर लेंगे एक पीछे से ले लिया है एक आगे से दो फंदों का एक कर लिया फिर इसे पीछे डालंगे पीछे से दो ले लंगे आगे से एक तीन फंदों का एक कर लिया फिर इसे पीछे पीछे से दो आगे से एक झाल बीच फंदे आगी के थे और बीच फंदे इसके साथ पीछी के हमने बन कर लिये हैं अब ये जो बीच के फंदे हैं इनको बिना बिने हुए इस तरीके से सिलाई में ले लेगे बीच के फंदे हमने शिलाई में ले लिए हैं अब 20 फंदे ये बचे हैं 20 फंदे आगे के सेम इसी तरीके से बंद कर लंगे जिस तरीके से हमने इस साइट किया था सेम इस दूसरी साइट भी इसी तरीके से बंद कर लंगे झाल झाल पूरे फंदे हमने ये बन कर लिये अब यहाँ से हम फंदा कॉलर के लिए उठाएंगे इस तरीके का हमारा गला बन गया है अब यहाँ से हम फंदे उठाएंगे यहाँ से हमने जोइंट कर लिए है सीधी साइट से उल्टी साइट को फंदे उठाएंगे इस तरीके से एफ दो तीं तीन चार पांच फंदे जो हमने बॉर्डर के बिने थे यहाँ उठा लिए है इसी तरीके से पूरे यह फंदे यहाँ तक हम उठा लेगे 25 फंदे हमने यह उठा लिए है 20 फंदे पीछे की साइड है इनको भी इनी फंदों के साथ बिन लेंगे पूरे 45 फंदे हो गई अब 25 फंदे हम इस साइड के उठा लगे सेम उसी तरीके से फंदे उठाएंगे इस तरीके से पूरे फंदे हमने उठा लिये हैं 25 इस साइड उठाए हैं 25 इस साइड और 20 बीज में पूरे हमारे 70 फंदे हो गए है पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल लेंगे एक फंदा यहां से हम बढ़ा लगे नीचे से उठा लिया है एक फंदा यह बढ़ गया है अब बाकी पूरी उल्टे उल्टे बिन दे हैं पूरी सिलाई बिन दे हैं अब इधर से भी उसी तरीके से करेंगे पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल लेंगे एक फंदा यहां से बढ़ा लेंगे नीचे से उठाएंगे फंदा एक फंदा बढ़ गया है पाकी पूरी सिलाई उल्टे उल्टे बिन लेनी है फंदा बढ़ाते हुए उपर को कॉलर बिन लेंगे एक सिलाई में हमने फंदा बढ़ा लिया, एक यहां से, एक यहां से, अब दूसरी सिलाई बिना फंदे बढ़ाए हुए भी नहीं, अब इसमें हमें कोई फंदा नहीं बढ़ाना है, अब यह सिलाई पूरी कर लेंगे, उसके बाद दूसरी सिलाई में, फिर एक फंदा यहां से एक-एक सिलाई छोड़के फंदे बढ़ाते हुए उपर को बिल लेंगे फंदे बढ़ाते हुए अब हमारे पास 90 फंदे हुए 90 फंदे और इसकी लंबाई चार इंज अब यह फंदों को हम बंद कर देंगे पहला फंद पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के उपर से लेंगे इस तरीके से इस तरीके से पूरे फंदे हम बंद कर लेंगे पूरे फंदे हमने बंद कर लिये हैं अस्तीन के लिए हमने सिंपल से 35 फंदे डाल लिये हैं 35 फंदे दोनों साइट से उल्टा उल्टा बारा सिलाई बिन लिया है पहला फंदा बिन लिया अब यहां से एक फंदा बढ़ा लेंगे फंदा नीचे से ले रहे हैं एक फंदा यहां पर बढ़ा लिया है पाकी पूरी सिलाई बिन लेंगे लास्ट में एक फंदा यहां पर बढ़ा लेंगे फिर तीन सिलाई सिधे सिधे बिन लेंगे चोथी सिलाई में एक फंदा यहां से बढ़ा लेंगे एक फंदा यहां से फिर तीन सिलाई बिन लेंगे फिर उसी तरीके से एक यहां से एक यहां से फंदे बढ़ाते हुए अस्तीन को बील लेंगे जिस तरीके से हमने आगे पार्ट और पीछी पार्ट में कलर चेंज ही किया था उसी तरीके से अस्तीन में भी कल लिया है फंदे बढ़ाते हुए, अब हमारे पास 60 फंदे हो गए है, तीन सिलाई बिनने के बाद चोथी सिलाई में फंदा बढ़ा रहे थे, अब दो सिलाई बिनने के बाद फंदा बढ़ा लगे, दो सिलाई बिन लगे, तीसरी सिलाई में फंदा बढ़ा लगे, एक यहां से, एक य दमबाई के बाद हमें बढ़ाना है, 12 इंचे बिनने के बाद, अस्तीन में छाट निकालने से पहले हमने पूरे 70 फंदे, पूरे 70 फंदे इसमें यहां तक है, इसके बाद हमने छाट निकाली है, छाट से मुझी तरीके से निकाली है, जिस तरीके से आगे पार्ट और पीछी पार्ट में निकाली है, 3, 2, 1, 3, 2, 1, चाट निकालने के बाद पूरे 70 हमने बंद कर लिये हैं, अस्तीन की लंबाई, अस्तीन की लंबाई, साड़े 15 इंचे, अब हम स्वेटर को जोड़ लेंगे सबसे पहले आगे पाट और पीछी पाट को जोड़ेंगे एक बार एक पाट से लेंगे दुबारा दूसरे पाट से इस तरीके से पूरा चाट से चाट तक यहां तक हम इसे जोड़ेंगे फिर सेम इसी तरीके से दूसरी साइट जोड़ेंगे दोनों साइट से हमने यह जोड़ लिया है अब हम अस्तीन जोड़ेंगे अस्तीन को जो हमने यह आगे और पीछी चाट निकाली थी चाट के साथ चाट मिलाएंगे इस तरीके से यह आगे से और इधर की चाट पीछे की साइट से इस तरीके से जोड़ेंगे एक बारस तीन से लेंगे एक बार इपार्ट से इस तरीके से चाट से चाट मिला लेंगे और इसके बाद पूरी इसकी गोलाई लेते हुए पीछे की चाट से चाट मिला लेंगे फिर इसको इस तरीके से पूरे अस्तिन को यहां से पूरे यहां तक अस्तिन को जोड़ लेते हैं पूरी श्टर हमने जोड़ ली है अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें नए नए इडिजाइनों के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब करें को से लिए अगर मैंसरा को सस्क्राइब लेँक करें करें लिए श्र जदकरें लिए करें भार दोत्वयों करें? ढुर्टर